वेलकम फ्रेंड्स, हमने पहले एक चैप्टर ख़त्म कर लिया है, अब हम नेक्स्ट चैप्टर इंटरनेट का परिचय पर चलते हैं। यहाँ पर आपको जानने के लिए कुछ क्वेश्चन होगा। जैसे सबसे पहली बात कि वर्तमान युग में जिन लोगों के पास कंप्यूटर है वे लोग वर्ल्ड वाइड वेब, अब देखिए यहाँ पर वर्ल्ड वाइड वेब, तो आपको यहाँ पर एक शॉर्ट फॉर्म देखना होगा डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, जिसको हम डब्ल्यू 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 भी कहते हैं। इसका फुल फॉर्म हमारा क्या हो गया, वर्ल्ड वाइड वेब, है ना। इसका फुल फॉर्म हो गया वर्ल्ड वाइड वेब। तो एक क्वेश्चन तो हमारा यहाँ से इतना से केवल बन गया। के माध्यम से जानकारी एकत्र करने में इंटरनेट का उपयोग करते हैं और संदेशों, दस्तावेजों और ई सेवाओं का आदान प्रदान करते हैं। इंटरनेट के माध्यम से आज हम जो है किसी को मैसेज भेज सकते हैं ईमेल के माध्यम से, या व्हाट्सएप के माध्यम से हम किसी को मैसेज भेज सकते हैं, है ना, या किसी को हम डॉक्यूमेंट भेज सकते हैं। तो इन सब चीज़ों के लिए या कोई जानकारी सर्च करने के लिए हम इंटरनेट का यूज़ करते हैं। ठीक है, आगे हम यहाँ पढ़ते हैं कि इंटरनेट क्या है। तो इंटरनेट को नेट भी कहते हैं। सबसे पहले तो इंटरनेट को हम नेट भी कहते हैं। इंटरनेट या नेट एक ही चीज़ है। तो इंटरनेट या नेट कंप्यूटर नेटवर्क का एक विश्वव्यापी यानी वर्ल्ड वाइड, वर्ल्ड वाइड का मतलब यहाँ पे यह भी हो गया कि पूरे विश्व में फैला हुआ नेटवर्क है। यह विश्व भर के बड़े और छोटे नेटवर्कों का इंटरकनेक्शन है। चलिए इसका हम क्या-क्या प्रयोग कर सकते हैं इंटरनेट का। इंटरनेट के हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, तो किसी को मेल भेज सकते हैं, है ना। सॉफ्टवेयर या फाइल का जो है हस्तांतरण कर सकते हैं। मतलब एक कोई ऐप है जिसके जैसे एनी डेस्क है, उसके माध्यम से हम क्या करते हैं, किसी के कंप्यूटर पर कोई वर्क नहीं हो रहा है तो वहाँ पर हम देख सकते हैं, उनको ठीक कर सकते हैं, या कोई सॉफ्टवेयर भी हम किन्हीं को दे सकते हैं। वेब पर किसी भी विषय पर जानकारी को ब्राउज करना, जैसे हमें कुछ पता नहीं हो तो हम सिंपल सा जो गूगल क्रोम ओपन करते हैं फ़ोन में भी, और वहाँ पर हम कुछ सर्च करते हैं। तो इस तरह का जो ढेर सारा काम है, प्रमुख समाचार पत्रों में उपलब्ध खबर पढ़ना, ये सब हम काम कर सकते हैं इंटरनेट के द्वारा। ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं इंटरनेट के द्वारा। अब कहता है अपने कंप्यूटर पर यदि आपको इंटरनेट कनेक्शन लेना है तो आप कैसे ले सकते हैं। तो सबसे पहला यहाँ पर देखिए, हमें किसी न किसी कंपनी का लेना होता है। तो यहाँ है इंटरनेट सेवा प्रदाता। हमें यदि इंटरनेट अपने कंप्यूटर में कनेक्ट करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, किसी कंपनी से मिलना होगा। या तो आप जियो से मिलिए, एयरटेल से मिलिए, बीएसएनएल से मिलिए, जिस कंपनी से आपको ये इंटरनेट का कनेक्शन लेना है तो उसमें यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा एक फुल फॉर्म आईएसपी। आईएसपी इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, या आपको हिंदी में आईएसपी है तो इंटरनेट सेवा प्रदाता होता है। ये आपको ध्यान में रखना होगा। ये हम किसको कहते हैं, जो कंपनी हमें इंटरनेट की सेवा देती है।
यहाँ पर आपको आईएसपी, आईएसपी का फुल फॉर्म क्या हो गया, इंटरनेट, है ना, सर्विस, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। डब्ल्यू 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 का क्या था, वर्ल्ड वाइड वेब था, और आईएसपी का क्या है, internet service provider, internet service provider, है ना। चलिए, इसी को हम हिंदी में इंटरनेट सेवा प्रदाता भी कहते हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं यहाँ पर ध्यान में रखने वाला हमारा। अब कहता है यदि इंटरनेट आपको कनेक्ट करना है तो आप कुछ कुछ माध्यम से जो है कर सकते हैं। यहाँ देखिए दिया है अपने मोबाइल फ़ोन पर इंटरनेट कनेक्शन ले सकते हैं। इंटरनेट से कनेक्ट करने के अनेक तरीके हैं, जिसमें से कुछ तरीका यहाँ पर दिया, जैसे डायल अप कनेक्शन के द्वारा, लीज लाइन के द्वारा और ब्रॉडबैंड के द्वारा। ये सब हमारा इंटरनेट कनेक्शन का ही माध्यम है। यहाँ ब्रॉडबैंड में हमारा क्या होता है तो इंटरनेट कनेक्शन के लिए यह उच्च बैंडविड्थ प्रदान करता है, यह अच्छी गति, इसमें सबसे अधिक स्पीड जो हमारा होगा वो ब्रॉडबैंड के द्वारा होता है, लीज लाइन के द्वारा और डायल अप कनेक्शन के द्वारा। इन दिनों वायरलेस कनेक्शन भी उपलब्ध है। इसके लिए आप कंप्यूटर में वाईफाई कार्ड, वाईफाई कार्ड लगा लेते हैं हम लोग। जैसे हम लोग सिंपल सा मोबाइल से भी कनेक्ट करना हो तो मोबाइल का डाटा हॉटस्पॉट ऑन करते हैं और कंप्यूटर में वाईफाई ऑन करते हैं और इंटरनेट हम कनेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। मॉडेम से भी पहले हम लोग कंप्यूटर में जो है इंटरनेट यूज़ करते थे। अब कहता है इंटरनेट कनेक्शन का प्रकार में डायल अप है, डायल अप फिर से आपको यहाँ पर ध्यान में रखने के लिए हो गया आईएसपी, इंटरनेट सर्वर प्रदाता, या आप इसको अंग्रेजी में ध्यान रखेंगे तो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, ठीक है। उसके बाद आपको दूसरा यहाँ पर ध्यान रखना है आईएसडीएन। आईएसडीएन का फुल फॉर्म क्या होता है, integrated services digital network, integrated services digital network. Dial up connection में कहता है कि आप सीधे इंटरनेट से नहीं जुड़ते हैं, बल्कि आप इंटरनेट सेवा प्रदाता के माध्यम से इंटरनेट पर पहुंचते हैं, है ना। ये आपको ध्यान में रखना है। यहाँ है कि आईएसपी में आईएसपी द्वारा प्रदान किया जाने वाला सबसे आम कनेक्शन है। डायल अप कनेक्शन में आप सर्वर से जुड़ने के लिए अपने कंप्यूटर का उपयोग करते हैं। आईएसपी द्वारा प्रदान किया गया फ़ोन नंबर डायल करते हैं, जिसके द्वारा आप इंटरनेट पर पहुंच प्राप्त करते हैं। यहाँ पर आपको आईएसपी के द्वारा जो आपका इंटरनेट कनेक्ट जो सर्वर प्रदाता है या इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है, वो आपको एक नंबर देगा, उस पर आपको क्या करना है, डायल करना है, तब आपको इंटरनेट कनेक्शन मिलता है। ये होता है हमारा डायल अप में। दूसरा हमारा क्या है, आईएसडीएन में। आईएसडीएन का सबसे पहले फुल फॉर्म याद रखना है, integrated services digital network. Integrated services, I I integrated, S से सर्विसेज, डी से डिजिटल, एन से network, integrated services digital network.
कहता है इंटरनेट का उपयोग करने के लिए सर्वर से कनेक्ट करने की प्रक्रिया लगभग डायल अप कनेक्शन के समान ही है, लेकिन यह एनालॉग के बजाय डिजिटल फ़ोन लाइन के उपयोग के माध्यम से कनेक्टिविटी प्रदान करता है। यह जो हमारा स्पीड दे रहा है, कह रहा है 128 केबीपीएस की गति से इंटरनेट कनेक्टिविटी प्रदान करता है। लेकिन हम लोग अभी तो सब कोई मैक्सिमम जो है वाईफाई में ज़्यादा स्पीड देता है, वो हम लोग यूज़ करते हैं। कहता है यहाँ पर देखिए, इसमें जो हमारा होता है वो तीन बैंड में विभाजित किया गया है। आपके फ़ोन के सिग्नल को रिंग करने के लिए एक बैंड, टेलीफोन पर बातचीत करने के लिए एक बैंड और डाटा का हस्तांतरण करने के लिए एक बैंड। तो चलिए आगे चलते हैं। यहाँ I S D N का आपको यहाँ पर फुल फॉर्म ध्यान में रखने के लिए ज़रूरी है, integrated services digital network, integrated services digital network. और इसमें कनेक्शन में क्या होता है, एनालॉग के बजाय ये डिजिटल फोन लाइन के माध्यम से जो है कनेक्टिविटी देता है। तीसरा हमारा है leased line connection, leased line connection या इसको कहता है direct internet access. Leased line connection या आपको कहता है इसको डायरेक्ट इंटरनेट एक्सेस। यह कंप्यूटर सिस्टम एक सीपीयू या लैन और इंटरनेट के बीच एक अस्थायी कनेक्शन होता है। यह आमतौर पर बड़े संस्थानों, कॉरपोरेट और सरकारी एजेंसियों द्वारा इस्तेमाल किया जाता है। इसमें आप अपना स्वयं का इंटरनेट गेटवे स्थापित करते हैं ताकि हर समय नेटवर्क से कनेक्ट रहें। इसके परिणाम स्वरूप आपके कंप्यूटर नेट का हिस्सा बन जाता है। इस कनेक्शन का मुख्य लाभ यह है कि यह दिन में 24 घंटे सप्ताह के सातों दिन अर्थात 24 इंटू सेवन ऑनलाइन रहता है और तेजी से जो है पहुंच प्रदान करता है। यहाँ देखिए, इंटरनेट सेवा प्रदाता द्वारा समर्पित लिंक स्थापित किए जाते हैं जो आपकी साइट पर एक कंप्यूटर नियंत्रित राउटर यानी कंप्यूटर कंट्रोल्ड राउटर संदेश निर्देशक स्थापित करते हैं। इंटरनेट से आपके स्थानीय नेटवर्क को कनेक्ट करने के लिए राउटर का प्रयोग किया जाता है जो नेटवर्क के सभी सदस्यों को इंटरनेट पर पूर्ण पहुंच प्राप्त करने की अनुमति देता है। अब हमारा जो अंतिम है डीएसएल। डीएसएल में भी सबसे पहले फुल फॉर्म याद रखेंगे, digital subscriber line, digital subscriber line, या आपका ऑप्शन में हो सकता है डेडिकेटेड सर्विस लाइन या ब्रॉडबैंड कनेक्शन भी इसको कहा जाता है। डीएसएल, डीएसएल का मतलब हो गया हमारा एक तरह से डीएसएल ब्रॉडबैंड कनेक्शन। तो डीएसएल का फुल फॉर्म हो गया digital subscriber line, digital subscriber line या डेडिकेटेड सर्विस लाइन। डीएसएल का फुल फॉर्म क्या हो गया, डीएसएल का डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन या dedicated service line. DSL connection इन दिनों व्यापक रूप से उपलब्ध है। यह एक उत्कृष्ट इंटरनेट कनेक्शन प्रदान करता है। यह सड़क पर लगे टेलीफोन के खंभे से आने वाली टेलीफोन की तार के माध्यम से आपके घर या कार्यालय को इंटरनेट से जोड़ता है। यही हुआ हमारा आजकल जो घर में ब्रॉडबैंड सेवा मिलता है, तो एक हमारा जो घर में राउटर लगा दिया जाता है, उसमें केबल लगा होता है, उसका स्पीड हमारा क्या होता है, ज़्यादा होता है।
आईएसडीएन की तरह डीएसएल द्वारा ऊपर उपयोगकर्ता इंटरनेट से कनेक्ट रहते हुए टेलीफोन कॉल कर सकता है, यानी हम जब इंटरनेट कनेक्ट किए हैं तभी चाहें तो हम टेलीफोन का जो वो लगाकर बात भी कर सकते हैं या कॉल प्राप्त कर सकते हैं। डीएसएल और डायल अप आईएसडीएन के बीच अंतर यह है कि डीएसएल इंटरनेट कनेक्शन एक उच्च गति समर्पित सर्किट का उपयोग करता है जो स्टैंडर्ड फोन कॉल और इंटरनेट संकेतों को फिल्टर करता है। तो डीएसएल में हमारा क्या होता है, आईएसडीएन से थोड़ा स्पीड ज़्यादा होता है, है ना। यहाँ पर जो आईएसडीएन है इससे बहुत ज़्यादा स्पीड हमारा होता है किसमें, डीएसएल में, जिसका फुल फॉर्म होता है डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन या डेडिकेटेड सर्विस लाइन। ओके, तो चलिए इसके आगे हम नेक्स्ट क्लास में करते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।